अज स्टार्ट करने वाले method of substitution इसका type 1 के गोशन करने वाले हाज हम ठीक है सबसे पहले मैंने आपको बता दिया था कि method of substitution क्या होता है suppose करो type 1 के निरम कैसे function कैसे substitution पढ़ेंगे हमारे पास मानने के चलो कोई एक function है f of x कोई एक function है और which is a function of another function इसको हम g of x मान लेते है ठीक है एक function है जो की g of x का function है ठीक है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर g of x को हम t या फिर z कोई भी एक नया variable मान लेंगे ठीक है जो हम differentiate करेंगे z को with respect to x तब हमारे पास क्या जाएगा g dash of x आ जाएगा ठीक है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं d is equal to d d is equal to क्या जाएगा g dash of x d is equal to g dash of x into में dx आ जाएगा हमारे पास ठीक है यानि कि हमारे को ऐसा कुछ integration दिया गया हो ठीक है इसके अंदर g dash x dx ऐसा function हो हमारे पास एक complete function दिया गया है यानि कि उस function के अंदर वो function क्या होना चाहिए यह total यह integrand है यह इस पूरे के पूरे का integration होना है it is a product of two functions एक तो function हो जाएगा f of g of x एक function तो यह वाला function हो जाएगा जो की function है एक और function का जिसको हम g of x गोल रहे है ठीक है और multiply में एक दूसरा function है यानि कि g of x का जब हम derivative करेंगे तो यहाँ पर derivative present होना चाहिए इस form का अगर integration आएगा तो उसको हम करेंगे type 1 form में ठीक है इसी को में का बोलते है method of substitution यही general method है substitution का ठीक है अब देखते हैं ऐसे type के questions यह जो बताया है मैंने इसको example से हम जादा अच्छे समझ सकते हैं देखो पहला question मैंने करवा दिया था अब second question करवा रहा हूँ second question के हमारे पास question है e raised to power under root x upon मैं under root x इसका integration होना है with respect to dx हमारे को ध्यान से देखना यहाँ पे क्या देखो यह दो function है एक उपर यह वाला function है और एक नीचे वाला function है ठीक है किसी एक को हमारे को z मानना है या फिर t कोई भी variable बोल सकते हैं दो पहले question को करते हैं हमने यहाँ पर क्या कर रहा है root x को हमने क्या मान लिया है z मान लिया है ठीक है तो जो हम z का differentiation करेंगे with respect to x तो हो क्या जाएगा root x का differentiation क्या होता था one upon में two root of x होता था यानि कि हम यहां से यहां से हम क्या कर सकते हैं twice of dz is equal to क्या लिख सकते हैं हम dx upon में under root x लिख सकते हैं यह दो फो था यहाँ पर multiply हो जागा two of dz is equal to dx upon में under root x ठीक है पहले हम question करते हैं उसके बाद मैं बताता हूँ यह ऐसा क्यों किया देखो अब हम इनको replace कर देंगे यह हमने कर रहा है substitution यानि कि हमने root x को z मान लिया है इसको हमका बोल रहा है substitution let तो अब देखो integration किसमे substitution करने के बाद कैसा change हो गया है दोखो e raised to our under root x को हमने क्या माना है z माना है तो e raised to our z हो जाएगा divided by दो dx upon में under root x यह क्या बन चुका है twice of dz बन चुका है यानि कि यह पूरा क्या बन चुका है अब twice of dz तो क्या हम यहाँ पर multiply में twice of dz लिख सकते हैं दोखो two to constant है two constant है यह बहार चलिया आगा तो integration क्या बचेगा e की पावर z का integration with respect to z यानि कि इस integration को हमने s से कुछ convert कर दिया है अब दोखो e की पावर z का integration with respect to z यह वैसे ही होगा जैसे e की पावर x का integration with respect to x होता था तो इसका integration क्या जाएगा e की पावर x का integration क्या होता है e की पावर x e की पावर z का integration क्या होगा e की पावर z प्लस मैं c हो जाएगा अब जो हमने substitution करा था उसको मैंने क्या मानना था अंडर रूट एक्स प्लस मैं सी तो यह आजाएगा फाइनल इसका अंसर अब देखते हैं ध्यान से कि ऐसा हमने क्यों करा देखो मैंने आपको बताया था substitution method के अंदर क्या करना है किसी एक को z मानना है ठीक है और z उसको मानना है जिसका की derivative function के अंदर यानि की integrant के अंदर जिसका integration होने वाला है उसके अंदर present हो ठीक है तो ध्यान से देखो root x को मैंने t मान लिया या फिर z मान लिया क्यों क्योंकि one upon में under root x था ठीक है ताकि यह इस form में transform हो जाए इस form में convert हो जाए ठीक है तो ध्यान यह रखना है कि ऐसे function को z मानना है t भी मान सकते हैं कोई सभी variable मान सकते हैं बगर मानना उसको है जिसका की differentiation function के अंदर present हो यह type one question के बार हो ठीक है next question देखते हैं इस method कम कर बोलते हैं substitution method हम substitute कर रहे देखो next question क्या है e raised to power 10 of x sec square of x integration with respect to dx अब देखो हमने क्या बताया ऐसे function को z मानना है या फिर ऐसे function को t मानना है जिसका की derivative function के अंदर present हो ध्यान से देखो 10x को क्या हम मान सकते हैं z देखो 10x को let 10x is equal to z अगर हम ऐसा मानेंगे तो क्या 10x का derivative function के अंदर present है जिसका की integration कर रहे हम हाँ sec square x present है ठीक है तो हम यह estimate लगाते हैं कि हाँ यह convert हो जाएगा और convert करके देखते हैं तो हम क्या करेंगे z का differentiation with respect to x क्या हो जाएगा 10x का differentiation क्या होता है वो होता है sec square x और यह convert किसमें हो जाएगा dz is equal to sec square x d of x ऐसे हो जाएगा एक तो हमने अगर यह substitute करा है हमने यहाँ पर तो यह dx को भी replace करना पड़ेगा तो dx के लिए हमने dx sec square x इसके लिए हमने क्या convert कर दिया इसको dz में तो अभी पूरा पूरा किसके अंदर convert हो चुका है e raised to power 10x को हमने क्या मालिया है z और sec square x dx यह किसमें convert हो चुका है d z में अब इसका integration तो बहुत असान है e की power z का integration वैसे होगा जैसे e की power x का होता है क्योंकि variable of integration क्या है जिसके respect में integration हो रहा है वो z ही है तो यह हो जाएगा e की power z plus में c अब जो हमने substitution करा है यानि की 10x को हमने z माना था वापिस यहाँ पर डालना पड़ेगा तो answer क्या जाएगा e की power 10x plus में c यह final answer आचे को है ऐसा और question देखते हैं question करेंगे हैं बहुत सारे इसके अपर बेस ताकि concept क्या हो जाए clear हो जाए और practice हो जाए notes बनाते जलना आपको थर्ड question देखते हैं लो थर्ड question क्या है हमने e की power 10x वाला कर लिया है next question देखते हैं साइन एक्स integration of sin of x, cos of x, d of x इसका हमारे को integration करना है तो क्या हम साइन एक्स को इसका हमको पहली बात तो ऐसे आता नहीं है ठीक है क्या हम sin x का differentiation cos x होता है, cos x का differentiation क्या होता है, minus of sin x होता है, तो हम इन में से किसी को भी z माल लेते हैं तो हम यहाँ पे sin x को माल लेते हैं, किसको माल लेते हैं, sin of x को, यह फिर हम cos of x को भी माल लेते हैं, cos of x को क्या माल लेते हैं, z, let z is equal to cos of x, यह हमने substitution करा है ठीक है मैंने क्या बताते हो ध्यान से देखो हमारे पास एक क्या होना चाहिए हमारे पास एक function होना चाहिए f of x ठीक है है और यह जो function होना चाहिए यह किसी और function का function है f of x is a function of g of x ऐसा है कुछ ठीक है और उसका differentiation भी present है इंटेगरेंड के अंदर ऐसे d of x इस तरह का question है अब देखो जयान से क्या differentiation present है यह जो sin of x है ठीक है यहाँ पे यह किसी का function नहीं है यह function ही function है ठीक है तो sin of x का differentiation क्या present है ? cause of x present है तो हमने इसको क्या मान लिया है cause of x मान लिया है is equal to z अब देखो अब क्या हो जाएगा यह हम z का differentiation करेंगे with respect to x तो क्या जाएगा cause का differentiation होता है minus of sin of x होता है तो कै boards dx is equal to क्या हो जाएगा minus of dz dz is equal to क्या हो जाएगा sin of x d of x हो जाएगा हाँ तो हमने क्या करा अब ये question कैसे convert हो चुका है तो sine x कोThe sine x dx करने हो बन चुका है sine x dx बन चुका है integration of z into में minus of dz हो चुका ये multiplicion है तो होगा क्या अब देखो यह माइनस तो बाहर निकल जाएगा माइनस integration of z with respect to dz इसका integration क्या होता है इसका integration होता है z square divided by 2 वो भी माइनस में plus में c अब हम z जो हमने माना था वो हम वापी से डाल देंगे माइनस में cos square x divided by 2 plus में c यह आ चुका है final answer अब दोखो इसका NCIT के अंदर solution कुछ और दे रखा है तो वो उसको है ना changes करके small changes करके हम वो लिख सत्के हैं जैसा भी है ठीक है इसको हम किसी form में चेंज कर सत्के हैं दोखो ऐसे लिख सकते हैं क्या यह identity होती है sin square x plus में cos square x is equal to क्या होता है 1 होता है तो हम cos square x को क्या लिखते हैं 1 minus में sin square x लिख सकते हैं के इसको लिख सकते हैं और multiplier में क्या है minus 1 upon में 2 है plus में c है तुका ऐसा हो जागा minus 1 upon 2 plus में sin square x divided by 2 ऐसा आजागा हम इस question के अंदर cos x को भी हम z मान सकते थे ठीक है अब हम करते हैं next question fourth question करते है fourth question कर बोले गया है integration of 10 of x sec square of x d of x ऐसे function को z मानना है जिसका कि differentiation present हो function के अंदर क्या 10 x का differentiation sec square x होता है हाँ होता है तो हम क्या माननेगे z is equal to 10 of x let z is equal to 10 of x अब हम इसका differentiation करेंगे d z appointment d x क्या हो जाएगा यह हो जाएगा sec of square x यानि कि हमने d x यानि कि हमने sec square x d x को किस मा करनाट कर चुके हैं हम d z मा करनाट कर चुके हैं ठीक हैं तो हमने substitution क्या करें हैं यह दो substitution करें हैं हमने z को हमने 10 x मान लिया है तो यह question किस में करनाट हो जाएगा यह कुछ ऐसे बन जाएगा 10 x को हमने z मान लिया है और sec square x dx के आ चुके हमारे पास d z आ चुका है इन ही कि इसका integration क्या हो जाएगा z square divided by 2 plus में c अब जो हमने z को माना सा क्या माना सा 10 x वापिस से replace कर देंगे तो यह कुछ ऐसे बजाएगा 10 square x divided by 2 plus में c हो जाएगा ठीक है next question देखते है fifth question देखते हैं देखो fifth question क्या बोल रहा है हमारे को हमारे पास है integration of log of x divided by x dx पहले को question को ध्यान से देखते रहो ठीक है अब ध्यान से देखो क्या log x का differentiation one upon x होता है हाँ होता है तो क्या हम log x को t या फिर z मान ले यहाँ पर हम t मान लेते हैं let t is equal to log of x या फिर log of x is equal to t होता है तो अब हम क्या करेंगे with respect to x तो log x से differentiation क्या जाएगा one upon x यानि कि dt is equal to क्या हो जाएगा dx upon x तो हमने ये दो substitution करें हैं देखो तो अब ये function कैसा convert हो जाएगा ये कुछ ऐसे हो जाएगा log x को हमने t मान लिया है और one upon x dx is equal to क्या बन चुका है dt बन चुका है अब t का integration तो हमार को पता है क्या होता है? t square divided by 2 क्यों होता है? क्योंकि x की power n का integration क्या होता है? वो होता है x की power n plus 1 divided by n plus 1 plus में c ये formula होता है इसलिए ठ़िक है? तो यहाँ पे x है और यहाँ पे t है यहाँ पे integration with respect to dx है यहाँ पे respect to dt है तो यह same ही concept है ठीक है तो यह क्या आचका है t square by 2 plus 1 plus में c is equal to अब t square t को replace करना है log of x से ठीक है log of x से तो यह log of x का whole square हो जाएगा divided by 2 plus में c तो यह हमारे पास final answer आचका है ठीक है next question देखते है 6th question 6th question क्या बोलता है हमरे को दो sine inverse x upon में under root में 1 minus में x square इसका integration है with respect to tx अब गौर से देखो यहाँ पे कोई एक ऐसा function है जिसका की differentiation function के अंदर present हो हाँ इस integrand के अंदर sine inverse x ऐसा function है जिसका की मैं differentiation करूँगा तो हो क्या जाता है sine inverse x का differentiation आ जाता है one upon में under root 1 minus में x square यानि कि इसका differentiation present है function के अंदर ठीक है sine inverse x का function के अंदर present है वो भी multiplication में है यानि कि one upon में under root 1 minus में x square के है multiply में है तो हम इसलिए क्या करेंगे sine inverse x को हम क्या मान लेंगे t मान लेंगे और t का जब हम differentiation करेंगे with respect to dx तो वो क्या हो जाएगा sine inverse x का हो जाता है one upon में under root 1 minus में x square हो जाएगा ठीक है तो यहां से हमारे को क्या मिल जाएगा this implies dt is equal to dx upon में under root 1 minus में x square हो जाएगा अब यह function कैसा convert हो चुका है तो हो sine inverse x को हम t मान चुके हैं और dx upon में under root 1 minus में x square क्या बन चुका है यह बन चुका है dt तो t का integration क्या होता है यह होता है t square divided by 2 plus में c अब जो हमने t माना था उसको replace कर दो t है ना उसको replace कर देंगे जो t हमने substitute कर रहा है वापिस हम उसको डाल देंगे तो answer क्या जाएगा हमारे पास sin inverse x का whole square divided by 2 तस में c यह हमारे पास final answer आजाएगा ठीक है next question देखते है 7th question 7th question देखते है 10 inverse x 10 inverse x upon में 1 plus में x square इसका integration करना है with respect to dx अब देखो द्यान से क्या 10 inverse x का differentiation present है function के अंदर हाँ क्यूंकि 10 inverse x का differentiation क्या होता है याद करो यह होता है 1 upon 1 plus में x square होता है 10 inverse x का differentiation तो क्या हम ऐसे बोसकते हैं कि 10 inverse x let 10 inverse x is equal to z now जब हम इसको differentiate करेंगे with respect to x तो 10 inverse x का differentiation क्या हो जाएगा 1 upon में 1 plus में x square हो जाएगा और यह क्या जाएगा dz upon में dx तो हम dx को हम यहाँ पर भेज़ देदे हैं यह क्या बन जाएगा z upon में 1 plus में x square इंटू में dx यह क्या बन चुका है यह बन चुका है dz यह क्या बन चुका है d of z तो क्या अब हम इसका integration कर सकते हैं z का integration z के respect में same function का उसी variable के respect में integration किया जाता है तो इसका integration तो हमारको आता है z की power 1 है तो power में 1 add हो जाएगा divided by 2 plus में c यानि कि क्या हो जाएगा z square divided by 2 z square divided by 2 plus में c अब हम क्या करेंगे z को replace कर देंगे जो हमने यहाँ पर माना था यानि कि यह क्या हो जाएगा tan inverse x का whole square divided by 2 plus में c तो यह आजाएगा हमारे पास final answer next question देखते है हमारे पास question है देखो देखो यह answer 8th question देखते है 8th question जब बोलता है हमारे को e raised to power 10 inverse x upon में 1 plus में x square इसका integration करना है with respect to dx इसका integration करना है with respect to dx अब ध्यान से देखो क्या दो जैसे मैंने फिर से एक बार explain करता हूँ मैंने बताया था एक function है है ना एक function है जो की function है किसका g of x का function is a function of g of x और g of x का derivative present है function के अंदर ही ठीक है g dash of x अब इस पूरे का integration करना है इसी को हम क्या बोलते है substitution बोलते है ठीक है जो हम करते आ रहे हैं तो हम क्या मान लेंगे g of x को हम क्या मान लेंगे z let g of x is equal to z अब ध्यान से देखो हमारे पास ये function है है ना e raised to power tan inverse x एक function है वो क्या है function है and e raised to power tan inverse x is a function of is a function of tan inverse x is a function of tan inverse x ध्यान से देखो e raised to power tan inverse x is a function of tan inverse x प्रस में x square हाँ तो वो multiply में है तो ये इसी form का बन जागा इसी को हम क्या बोलते है substitution यानि कि एक ऐसा function ढूणना है जिसका की differentiation present हो integrant के अंदर integrant means इसका integration हो रहा है ठीक है तो इसका integration कैसे होगा अब देखो यहां पर क्या है यह हमर पास g of x क्या हमर पास यह क्या है g of x क्या हमर पास tan inverse x है तो हमने क्या बूला z is equal to g of x हमने मान लेना है तो क्या हो जाएगा let tan inverse x is equal to z यानि की जो g of x था g of x था उसी को हमने z मानना है तो क्या हो जाएगा dz upon dx क्या हो जाएगा tan inverse x का differentiation क्या होता है 1 upon 1 plus में x square differentiation होता है ठीक है यह समझाने का था बाकि यह याद तो करना ही नहीं कुछ भी देखके ही समझ जाएगे यह कोशन को कैसे हो रहा है तो क्या यह कुछ ऐसे convert हो जाएगा e raise to power z और dx upon 1 plus में x square किस में connote हो चुक है dz में connote हो चुक है देखो देहान से देखो dz is equal to dx upon 1 plus में x square में connote हो चुक है क्या हाँ तो यह क्या बन जाएगा dz बन जाएगा सारा का सारा अब इसका integration तो हमारे को आता है e की power z का integration e की power z ही होता है plus में c आजाता है c क्या है आपे constant of integration अब देखो e की power z हमने यहाँ पे z की function में z की form में तो था नहीं हमारे पास function z तो हमने माना है इसलिए उसको वापिस से replace कर देंगे तो z क्या है 10 inverse x का माना था हमने e raised to power 10 inverse x plus में c this is the final answer अब देखो ध्यान से बाकी questions हम करेंगे next video में मैं आपको बता जाता हूँ कि NCRT के कौन कौन से questions exercise NCRT exercise 7.2 इसके कौन कौन से questions method of substitution से हो जाएंगे होंगे तो सारे ही substitution के मगर type 1 के अंदर जो questions आ रहे हैं उनके बात करते हैं ठीक है देखो तो हमारे का उस questions है question number first second third fourth fifth sixth seventh इसके अंदर कुछ questions हमने method of transformation से अभी कर रहे थी हैं ना जैसे कि हमने कर रहा था 11th question और कुछ questions से ठीक है हम इन questions को देखेंगे पर बता जाता हूँ कि type 1 के अंदर सारे-सारे questions आजाएंगे ये एक तो है अप्टू 17th अप्टू 17th question और और हो जाएगा 18th question पी हो जाएगा 19th पी होगा 21st 22nd 23rd 24th यानि कि ये चलते हैंगे ये हो जाएगे यानि कि maximum question जो है 7.2 के वो type 1 के अंदर आएगे हम इन questions को करेंगे next class के अंदर जो बच गए हैं type 1 के और questions करने हैं हमारे को substitution part 2 में जाएगे